नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। rupauli vidhansabha सीट पर उपचुनाव के लिए नामांकन का आखिरी दौर शुरू हो चुका है, क्योंकि आज 20 जून है और कल 21 जून आखिरी तारीख। ऐसे में अब जो पहलवान मैदान में उतरने को लेकर बेताब थे, अब वो अपना नामांकन या तो करा चुके हैं या आज करने वाले हैं। हम आपको बता दें कि जनता दल यूनाइटेड से कलाधर मंडल अपना नामांकन कर चुके हैं, तो RJD से सिंबल मिलने के बाद बीमा भारती ने भी बीते दिन अपना नामांकन पर्चा रुपौली की सीट पर भर दिया। लेकिन इन दोनों के आमने सामने की लड़ाई को और ज़्यादा दिलचस्प बनाने के लिए पूर्व विधायक शंकर सिंह भी आज अपना निर्दलीय नामांकन पर्चा भरने वाले हैं। इसका ऐलान उन्होंने खुद किया है और ऐसे में पूर्णिया लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले rupauli vidhansabha सीट की जो लड़ाई है वो बेहद दिलचस्प बनने जा रही है। एक तरफ जहां लोजपा के नेता रहे पूर्व विधायक शंकर सिंह आज अपना नामांकन पर्चा भरेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ इससे जनता दल यूनाइटेड के कैंडिडेट कलाधर मंडल की चिंता भी बढ़ने वाली है, क्योंकि वोट बैंक जो एक है और ऐसे में ये माना जा रहा है कि मुश्किल JDU के लिए बढ़ सकती है। 2020 के विधानसभा चुनाव को कौन भूल सकता है, जब जनता दल यूनाइटेड को 43 सीटों पर लाने में लोजपा के कैंडिडेट्स ने अहम भूमिका निभाई। हालांकि इस चुनाव में शंकर सिंह लोजपा का दामन छोड़ चुके हैं, निर्दलीय उतर रहे हैं, लेकिन जो वोट बैंक का बेस उनके पास है, जाहिर है वो एनडीए के पक्ष वाला ज़्यादा है और इसीलिए ये माना जा रहा है कि जनता दल यूनाइटेड के कैंडिडेट कलाधर मंडल की राह इस सीट पर आसान नहीं होने वाली। हालांकि बीमा भारती के लिए भी इस सीट पर मुश्किल बहुत ज़्यादा है। आपको मालूम होगा सन 2000 से लगातार इस सीट पर वो विधायक बनते रहीं। एक बार शंकर सिंह से जरूर हारी, लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके की पकड़ उनकी सीट पर रही, ये माना जाता था कि रुपौली में उन्हें कोई हरा नहीं सकता है। लेकिन जब जनता दल यूनाइटेड को छोड़ दिया, राजद में आई, लोकसभा का चुनाव लड़ा, तो अपने ही विधानसभा क्षेत्र में महज दस हजार वोट लेकर आई और कहा जा रहा था कि उसी वजह से राजद भी सोच में पड़ गई, टिकट दे या ना दे। पहले चर्चा इनके पति अवधेश मंडल की थी, लेकिन अवधेश मंडल चुनाव लड़ने को तैयार तो जरूर हुए, लेकिन राजद ने टिकट देने से ही मना कर दिया और ऐसे में आखिरकार बीमा भारती ने जोर लगाया और फिर लालू प्रसाद यादव को किसी तरह से मनाकर खुद के लिए टिकट जरूर हासिल कर लिया।
एक बार फिर वो मैदान में उतरी हैं, उन्हीं के इस्तीफे से ये सीट खाली हुई है। लेकिन पप्पू यादव के साथ जो अदावत लोकसभा में उनकी शुरू हुई वो कहां खत्म होने जा रही है। पप्पू यादव ने सीधे तौर पर बिना नाम लिए ये कह दिया कि सीपीआई का कैंडिडेट होता तो जरूर समर्थन करते, लेकिन अपराधियों के पक्ष में वो नहीं है। जिस तरीके की घटनाएं घटी हैं उसके बाद वो समर्थन करेंगे ये तो कोई सोच भी नहीं सकता। जाहिर है पप्पू यादव ने बीमा भारती और राजद को सीधे सीधे ये चेतावनी दे दी है, हड़का दिया है कि जिस तरीके से पूर्णिया में हराया है रुपौली में भी हराएंगे, पीछा नहीं छोड़ने वाले। तो एक तरफ कलाधर मंडल की मुश्किल शंकर सिंह बढ़ा रहे हैं निर्दलीय उतरकर, तो वहीं बीमा भारती के लिए परेशानी पप्पू यादव बन गए हैं। लोकसभा में किस प्रकार की करारी हार उन्हें पप्पू यादव से झेलनी पड़ी वो किसी से छिपा नहीं है। जब पप्पू यादव के खिलाफ तेजस्वी यादव ने इतनी बड़ी कैंपेनिंग की तब ये हाल रहा, तो अभी तो तेजस्वी यादव ने रुपौली की सीट पर अपना कोई दिलचस्पी दिखाया भी नहीं है, नामांकन में भी नहीं गए। ऐसे में सवाल है कि बीमा भारती की राह कितनी मुश्किल और कितनी आसान इस सीट पर होने वाली है। जिस तरीके की लड़ाई इस सीट पर बन रही है, एक बार फिर आपको पूर्णिया के अंदर त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिलने वाला है। पहले पूर्णिया लोकसभा में और अब rupauli vidhansabha के उपचुनाव में, दोनों ही चुनावों में एक बात कॉमन है कि मुश्किल में बीमा भारती ही दिखाई दे रही है। हालांकि यहां पर भी निर्दलीय कैंडिडेट को कमजोर में मत आकिए, क्योंकि वो अकेले जब लोजपा के टिकट पर बीते चुनाव में लड़े थे तो महागठबंधन के कैंडिडेट तीसरे नंबर पर खिसक गए थे सीपीआई के, और उस दौरान वो दूसरे नंबर पर रहे। बीमा भारती जरूर जीत गई थी, लेकिन इसके पहले भी जब भी वो चुनाव लड़े हैं वोट हमेशा वो अच्छे खासे लेकर आए हैं। तो अब देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि एक तरफ कलाधर मंडल और एक तरफ बीमा भारती, दो अति पिछड़े की लड़ाई में शंकर सिंह कौन सा कमाल कर पाते हैं। राह किसी की भी इस सीट पर आसान नहीं दिखाई दे रही है। सीपीआई के तरफ से भी बीमा भारती को पूर्ण रूप से समर्थन देने की बात नहीं कही गई है। हाँ, ये जरूर उनके तरफ से आया है कि वो कैंडिडेट नहीं देंगे, लेकिन बीमा के पक्ष में प्रचार करेंगे, उनको जिताने के लिए जी जान लगाएंगे। ये अब तक सीपीआई के तरफ से रुख देखने को नहीं मिला है। और ऐसे में rupauli vidhansabha का जो उपचुनाव है वो बेहद दिलचस्प बनते जा रहा है, बहुत ही ज़्यादा तीखी लड़ाई होने वाली है। और हमेशा से जब अगले साल विधानसभा चुनाव हो तो जब भी उपचुनाव होते हैं तो वो सेमीफाइनल ही मानकर चला जाता है। और देखना होगा कि वोट बैंक किसका किसके तरफ चल रहा है, क्योंकि यादव और मुसलमान पर JDU सांसद के बयान ने भी तो बवाल मचाया है। बड़ा ही दिलचस्प होगा रुपौली उपचुनाव और निर्दलीय उतरकर शंकर शंकर सिंह ने इसे त्रिकोणीय बनाया है। मुकाबला बेहद कांटे का, किसकी हार किसकी जीत, इसी पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। 10 जुलाई को वोटिंग होगी, 13 जुलाई को रिजल्ट आएंगे। बने रहिएगा हमारे साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।